ओम नमः शिवाय। स्वागत है आप सभी का मेरे भक्ति भावना यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, सावन पूर्णमासी से संबंधित जानकारी दे रहा हूँ। साल की सबसे बड़ी पूर्णमासी भी आप कह सकते हैं। इस दिन मनाया जाता है रक्षाबंधन का पर्व। इस दिन अगर आप उपाय करते हैं तो आपकी मनोकामना अवश्य पूरी होगी। पुत्र धन प्राप्ति का इस दिन मिलता है आशीर्वाद। सावन पूर्णमासी के दिन ही रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाता है, लेकिन इस बार भद्रा का प्रभाव है तो आप रात के नौ बजे रक्षाबंधन का पर्व मनाएँ या दूसरे दिन भी आप रक्षाबंधन का पर्व मना सकते हैं। लेकिन उपाय आपको तीस तारीख को ही करना है रक्षाबंधन का पर्व। साथ ही सावन पूर्णमासी है तो सुबह से ही पूर्णमासी का योग है, आप यह उपाय करें, इससे आपकी मनोकामना पूरी होगी। सबसे पहले सुबह स्नान करते समय जल में गंगा जल मिलाकर के स्नान करें, उसके बाद में सूर्यदेव को अर्घ दें। सूर्यदेव को अर्घ देते समय ओम सूर्याय नमः, ओम भास्कराय नमः, ओम आदित्य नमः आदि मंत्रों का जाप करें। सूर्यदेव से प्रार्थना करें, वह आपको पुत्र प्राप्ति व धन प्राप्ति का आशीर्वाद देंगे। सूर्यदेव की पूजा करने के बाद में फिर आपको तुलसी माता का पूजन करना है। एक लोटा जल लेकर के आप तुलसी माता को समर्पित करें। साथ ही तुलसी माता के सामने चौमुखी दीपक जलाएं और हल्दी चावल तुलसी माता को समर्पित करें। तुलसी पत्र भगवान कृष्ण को समर्पित करें। इस दिन आपको एक चीज़ जरूर खा लेनी है जिसका प्रभाव बहुत ज़्यादा, आप सभी जानते हैं कि पूर्णमासी के दिन सत्यनारायण भगवान का पूजन किया जाता है, इसमें तो बड़ी पूर्णमासी है। तो इस दिन आप भगवान शिव का अभिषेक करें, ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करते हुए बेल पत्र समी पत्र भगवान को समर्पित करें। खीर का प्रसाद, खीर का प्रसाद और केले का फल, शहद, ये तीन चीज़ें आपको लेनी है। और साथ ही खीर का प्रसाद में आपको शहद और गाय का घी डाल देना है। भगवान को भोग लगाएं, भगवान कृष्ण को भोग लगाएं, भगवान शिव को भोग लगाएं। फिर इस प्रसाद को आप केले के फल के साथ में खाना है। दोस्तों, यह प्रसाद बेहद ही चमत्कारी और प्रभावशाली प्रसाद होता है। पूर्णमासी के दिन अगर आप इस प्रसाद को खाते हैं तो जो भी आपके मन में कामना है, देखो ये प्रसाद खाने से पहले आपको भगवान के सामने ये प्रसाद रख करके मंत्र का जाप जरूर करना है 108 बार। इस दिन पीपल वृक्ष के नीचे दीपक जला करके आपको एक धागा जरूर लटा आपको लपेट के आना है। बड़ का वृक्ष हो तो और ज़्यादा अच्छा है। बट वृक्ष के नीचे चौमुखी दीपक लगा जला करके अगर आप परिक्रमा देते हैं तो कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी और साथ ही पुत्र धन की मनोकामना आपकी पूरी होगी। तो इस दिन आप भगवान भोग लगा के 108 बार ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः या ओम नमः शिवाय नमः मंत्र का जाप करके खीर का प्रसाद आप खा लेंगे। रात को चंद्रमा को अर्घ देना है, चंद्रमा को प्रणाम करें। साथ ही माता लक्ष्मी का इस दिन पूजन करें। रात को आपके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानी दूर होंगी, आपकी प्रत्येक मनोकामना पूरी होगी। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही कमेंट में ओम नमः शिवाय जरूर लिखें। आपके जीवन में आ रहे सारे कष्ट और परेशानियां दूर होंगे। ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव, जय श्री कृष्ण।